Hi viewers, welcome back to my channel with a new video. तो आज हम बनाएंगे बहुत खूबसूरत सा Neck Design. तो उसके लिए देखिए मैंने डबल फोल्ड में बुकरम ले ली है। अब यहाँ पर मैंने डबल फोल्ड में गले की चौड़ाई ढाई इंच ली है, तो इस तरीके से मैंने निशान लगा दिया है ढाई इंच पर। उसके बाद साढ़े पाँच इंच पर मैंने लंबाई का निशान लगाया है और दोनों निशानों को मिलाते हुए ये देखिए पहले स्क्वायर शेप हमारी बनेगी, उसके बाद यहाँ से गोलाई दे देनी है छोटी सी। उसके बाद यहाँ पर एक इंच गोलाई के नीचे से एक इंच छोड़ते हुए एक निशान लगाना है। अब यहाँ पे तीन इंच पर निशान लगाना है। आप चाहें तो तीन इंच से एक्स्ट्रा भी निशान लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमें काइट का शेप देना है इस तरीके से। ये देखिए, तो जो मैंने तीन इंच पर निशान लगाया था उसके बीचों बीच मैंने ये निशान लगाया है। देखिए डेढ़ इंच पे, ये देखिए, और डेढ़ इंच पर इस तरीके से मिलाते हुए इसकी चौड़ाई भी डेढ़ इंच पे मैंने ली थी। और पहले neck को कट कर लेंगे यहाँ पर हम, जो हमने निशान लगाया था। ये मैं स्टेप वाइज स्टेप आपको बता रही हूँ क्योंकि बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए मैंने जो मार्जिन लिया है एक इंच के अंदर है, तो उसी हिसाब से हमें यहाँ से भी एक इंच के अंदर एक्स्ट्रा निशान लगा लेना है, क्योंकि ये वाला जो neck है हम आगे की साइड इसे पलटेंगे तो हर चीज़ हमारी एकदम फिनिशिंग से बराबर से होनी चाहिए। अगर आप बैक साइड इसे पलटती तो ऊपर नीचे चल सकता था, कहीं पर मोटा कहीं पर पतला, बट हमें आगे की साइड पलटना है इसको, तो हमें फिनिशिंग का ध्यान रखना पड़ेगा। अब यहाँ पर अपने सूट वाला फैब्रिक ले लेना है और neck को रखना है इस तरीके से सूट के एक्स्ट्रा फैब्रिक पर। और ये मैंने आयरन कर दिया था और इसको इस तरीके से कट कर देंगे। Half half inch extra cut करना है फोल्ड करने के लिए। आप चाहें तो इसे प्रेस नहीं करेंगे तो अच्छे से आपको फोल्ड करना पड़ेगा, बट इजी तो यही रहता है कि प्रेस कर ले। ये मैंने पेपर बुकरम यूज़ किया इसलिए मेरा प्रेस इजी से हो गया है। और उसके बाद अपने neck को बनाएं। प्रेस करने के बाद बहुत सफाई आती है हमारे neck में, तो अच्छे से ही हमें फिनिशिंग से फोल्ड कर देना है। और ध्यान दीजिए सिलाई हमें साइड में ही लगाना है, बीच में नहीं। अब यहाँ पे देखिए करना क्या है, बीच से इस तरीके से कट करना है दोनों साइड से। और कट करने के बाद इसे एक ग्लू की हेल्प से, मैंने ये वाला ग्लू लिया है, आप फेविस्टिक ले सकती हैं, और इसे फोल्ड कर देना है। अपने ट्रायंगल को इस तरीके से फोल्ड करना है, अच्छे से दबाना है उंगली के हेल्प से। और साइड से जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक आएगा उसे छोटे-छोटे कट्स लगा के देखिए कट कर देना है, क्योंकि हमारा ये बुकरम के बाहर नहीं निकलना चाहिए। ये देखिए आगे से देखिए इसकी फिनिशिंग। अब इसके बाद देखिए हमें बुकरम को फोल्ड करना है और यहाँ पे छोटा सा टुक लगा देना है इस तरीके से। तो टुक लगाने के बाद हमें अपना सूट का फैब्रिक लेना है, उस पर इस तरीके से अपनी बुकरम को रख देना है और यहाँ पर हम कच्चा सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, ताकि हमारा जो neck है वो खिसके नहीं, और इसे पक्का करते हुए यहाँ से कट कर देंगे। अब इसके बाद हमें neck को स्टिच कर लेना है as it is round shape में।
तो यहाँ पर मैंने neck को स्टिच कर लिया है। अब यहाँ से हमें कट कर देना है एक्स्ट्रा फैब्रिक और छोटे छोटे कट्स लगा देना है और इसे आगे के साइड पलटेंगे कुछ इस तरीके से, ये देखिए। सो गाइज़ यहाँ पे जो मैंने वो वाला ग्लू लगाया था गीला वाला, तो इसका ना जो निशान है ना वो आगे की साइड भी दिख रहा है। ये देखिए पलटने के बाद हमारी बुकरम पे, तो या तो आप इसे थोड़ी देर सूखने दें, मैंने एक्चुअली सूखने नहीं दिया था इसको, डायरेक्टली मैंने neck बनाना और डिज़ाइन बनाना स्टार्ट कर दिया था। या फिर आप फेविस्टिक वाला जो ग्लू आता है वो लगाएं, उस पर इस तरीके से निशान नहीं आता। अब यहाँ पे मैंने ये वाली लेस ली थी, इसको आप इस तरीके से पाइपिंग लुक में भी लगा सकती हैं और आप चाहे तो इस तरीके से ऊपर से लगा सकती हैं। मैं तो यहाँ से ऊपर से लगा रही हूँ और जब हम इसे ऊपर से स्टिच करेंगे तो ये हमारा जो बुकरम है वो भी एक साथ स्टिच हो जाएगा। और जैसे हमारी शेप है बुकरम की, उसी शेप में हमें लेस को भी घुमाते हुए स्टिच कर लेना है। ये देखिए कोने के साइड कोना निकाल देना है अच्छे से। तो ये चोटी वाली लेस आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी। ये मेरी ब्लू कलर की थी और मेरा कपड़ा जो है वो भी ब्लू कलर के कंट्रास्ट में है। नीचे जो शलवार है इसकी वो ब्लू कलर की है। सो गाइज इसलिए मैंने ये वाली लेस का यूज़ किया और ये काफ़ी प्रिटी भी लगता है बनने के बाद। सो ये देखिए हमारा neck यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद देखिए दो इंच का मैंने फैब्रिक लिया है कंट्रास्ट कलर में, ब्लू और ग्रे में, जो कि हमारे सूट का फैब्रिक है। और इस तरीके से दोनों पट्टी को रखते हुए सिल लेना है। दोनों पट्टी को सिलने के बाद इसको इस तरीके से फोल्ड करना है और यहाँ पे हमें क्रिच लगा देना है, या तो आप यहाँ पर प्रेस भी कर सकती हैं। और गाइस मैंने यहाँ पे आपको इस पट्टी की लेंथ नहीं बताया है। इस पट्टी की लेंथ आप नॉर्मल रख सकती हैं कितना भी, लेकिन हमें इसको फोर फोल्ड में इस तरीके से कन्वर्ट करना है। पहले तो मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया, अब इसे देखिए चार भागों में हमें डिवाइड करके कट कर देना है। तो लेंथ जो है इसकी, आप ये वाला जो फैब्रिक मैंने लिया है इसकी जो लंबाई और चौड़ाई है वो साढ़े तीन इंच है। तो इसके ही अकॉर्डिंग आपको लेंथ रखनी है साढ़े तीन इंच, जो कि हमारी पट्टी के ऊपर सेट हो जाए, स्क्वायर फैब्रिक के ऊपर सेट हो जाए, सॉरी। और दो फैब्रिक पट्टी जो हमने सिली थी उसको लेना है, इस तरीके से रखना है। रॉन्ग साइड हमें ग्रे वाला पोर्शन रखना है और जब सिल लेंगे सिंपली तो इस तरीके से ट्रायंगल शेप दे देंगे। ये देखिए दूसरी साइड से भी हमें ट्रायंगल शेप में इसे इस तरीके से सिल लेना है। तो सेम पैटर्न में सिलने के बाद अब फिर से हमें यहाँ पर अपनी पट्टी को लेना है और ऐसे सिल लेना है और उसके बाद फिर से हमें ट्रायंगल शेप में इसे सिल लेना है सेम पैटर्न में। तो ये मैंने दोनों साइड से सिल लिया है और ये डिज़ाइन जो है हमारा काफ़ी प्यारा बनकर आएगा। तो इस तरीके से हमें बना लेना है अपने डिज़ाइन का पैटर्न। अब हमें neck लेना है। neck के ऊपर ये देखिए इस तरीके से रखेंगे, नीचे की साइड ये देखिए हमें अंदर की साइड अच्छे से एडजस्ट करना है अपने डिज़ाइन को। और कोने की साइड कोना वाला साइड होना चाहिए, चारों तरफ से हमें ध्यान देकर अच्छे से एडजस्ट कर लेना है।
फिनिशिंग से। अब यहाँ पर ऊपर से हमें सिलाई लगा देनी है टॉप स्टिच। किसी भी कोने से आप स्टार्ट कर सकती हैं अपना टॉप स्टिच और एंड में आकर हमें सिलाई को पक्का करके सिलाई को कट कर देना है धागा को। अब यहाँ पर देखिए सुई की हेल्प से हमें अपने डिज़ाइन को बहुत खूबसूरत सा लुक बनाना है। तो उसके लिए देखिए ट्रायंगल का हाफ पोर्शन जो है पकड़ना है हमें और दोनों के कोनों को पकड़ते हुए इस तरीके से गांठ लगाकर ये देखिए फ्लावर बन जाएगा ये हमारा, कंप्लीट कर लेना। अब यहाँ से नीचे की साइड से सुई डाला और फिर कोने के ऊपर निकाला दूसरे ट्रायंगल के हाफ पोर्शन पर। अब यहाँ पे एक गांठ लगा देंगे और फिर छोटे-छोटे स्टिच लगाकर फिर से यहाँ पर अच्छे से गांठ लगा देंगे। तो एक तो ये तरीका है कि आप यहाँ से ही डायरेक्ट सुई को निकाल लें और दूसरा तरीका एक है कि आप ये देखिए सुई को नीचे की साइड पहले डालें, ये देखिए अंदर की साइड से, ताकि हमारा धागा ना दिखे। मैं ये ट्राई कर रही हूँ। और एक थोड़ा सा स्पेस छोड़ने के बाद हाफ ट्रायंगल के साइड में निकालें, कोने के साइड में, ये देखिए, और छोटे से स्टिच लगाकर दो तीन अच्छे से टाँक लगा लें। तो आपको कौन सा वाला मेथड अच्छा लगा, जो जिसमें धागा दिख रहा है या फिर धागा अंदर की साइड चला गया, वो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा और उसी मेथड को आप यूज़ करिएगा। तो ऐसे करते करते हमें सारे डिज़ाइन को बना लेना है फ्लावर्स को। तो ये हमारे बन चुके हैं और लास्ट में हमें अच्छे से गांठ लगाकर कंप्लीट कर लेना है। तो ये फ्लावर कुछ इस तरीके से हमारा बन गया है। अब यहाँ पर हमें मोतियाँ लगानी है। ये देखिए पर्ल्स, आप चाहे तो सिंपली फ्लावर को इस तरीके से भी रख सकती हैं, बट मुझे पर्ल्स मैंने लगाया है, बहुत खूबसूरत डिज़ाइन आता है इसका लुक। तो ये देखिए पर्ल्स को हमें इस तरीके से रखते हुए नीचे की साइड से देखिए सुई को निकालना है बीच में ब्लू वाले फैब्रिक के साइड, और फिर से डालते हुए सारे जो ब्लू वाले होल हैं उसके अंदर हमें पर्ल्स को अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। और धागा हमें फोर फोल्ड ही लेना है सुई के अंदर, ताकि ये धुलाई वगैरह में निकले नहीं, इस चीज़ का आपको ख़ास ध्यान रखना है। और कमज़ोर धागा का यूज़ ना करें। और ये अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हमें गांठ लगा देनी है नीचे। अब इसके बाद देखिए हमें बटन यहाँ पे बनाने, तो हैंडमेड बटन आप कैसे बनाएं, तो उसके लिए मैंने स्क्वायर फैब्रिक लिया और ये बटन मेरा था एक्स्ट्रा पड़ा हुआ तो उसको मैंने ले लिया और फैब्रिक को इस तरीके से रखते हुए अच्छे से इसमें धागे को अच्छे से लॉक कर देंगे। इस तरीके से काफ़ी बार हमें लॉक करना है। लॉक करने के बाद जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर देना है। कट करने के बाद सुई की हेल्प से इसी तरीके से हमें टाँक लेना है, जैसे हम नॉर्मल बटन को टाँकते हैं। सो गाइज़, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और वीडियो पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, या फिर आप कमेंट बॉक्स में रेड कलर के बहुत सारे बहुत सारे हार्ट भी सेंड कर सकती हैं ताकि हमें पता चल सके कि आपको ये डिज़ाइन काफ़ी पसंद आया है। अब यहाँ पर देखिए एक और नया डिज़ाइन पैटर्न मैं बना रही हूँ। ये मैं लटकन बना रही हूँ सिंपली, आप चाहें तो किसी भी डिज़ाइन का लटकन बना सकती हैं। तो उसके लिए मैंने स्क्वायर फैब्रिक में दोनों फैब्रिक को कट कर लिया था और इस तरीके से ट्रायंगल शेप में रखते हुए और इस तरीके से हमें फोल्ड करना है डोरी रखते हुए और फिर इस तरीके से एक बार और फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे अच्छे से और इसे कट कर देंगे। और इसे कट करने के बाद ये देखिए हमने पलट दिया अपने लटकन को। पलटने के बाद कुछ इस तरीके से हमारा डिज़ाइन भी आ जाएगा और डिज़ाइन को ये देखिए इस तरीके से बटन के साथ लॉक कर देंगे। गांठ लगानी आप यहाँ पर दो भी गांठ लगा सकते हैं या फिर आप यहाँ पर सुई की हेल्प से अच्छे से टाँक भी सकती हैं। तो ये ट्रिक आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और ये डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो हमें सपोर्ट करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।